हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ लक्ष्मी और स्वागत है आपका मेरे चैनल Laxmi ki rasoi में। अभी शाम के पाँच बज रहे थे तो हमने शाम का खाना बनाना शुरू कर दिया था। हम थोड़ा सा जल्दी भी शुरू कर देते हैं और जल्दी क्या सब लोग ना खाना टाइम से खा भी लेते हैं। तो यहाँ हम खाना बना रहे थे, थोड़ा सा पहले लग जाता है कि हमें बीच में ना पंद्रह से दस पंद्रह मिनट का ब्रेक भी मिल जाता है, तो उसमें हमें ऐसा थकान सा नहीं लगता बिल्कुल भी। तो हम यहाँ पे बैठे बैठे बातें कर रहे थे और यहाँ ना चूल्हे में बन रहा था साग। पहले हमने साग को बनने के लिए रख दिया था और जिसको साग नहीं खाना था आज के दिन वो हम लोग खाएंगे शिमला मिर्च। तो आज दो दो हम चीज़ें बनाने वाले थे तो सोचा यहीं बैठ के बना लेते हैं, दोनों साथ साथ बन जाएंगे। तो यहाँ साग बनने से पहले या खाना बनाने से पहले कुछ चीज़ें हमें तैयार भी करनी होती है, जैसे साग का मसाला तैयार करना होता है, लहसुन उसके लिए बहुत सारा चाहिए होता है, तो लहसुन हम लोग छील रहे थे। और हम ना जब साग बनाते हैं तो उसमें लहसुन ना ज़्यादा डलता है, क्योंकि साग में पहले भी मसाले के साथ पीस के डालना होता है और फिर बाद में तड़के में भी चाहिए होता है। प्याज मुझे चाहिए थी शिमला मिर्च में और शिमला मिर्च में लहसुन भी चाहिए था, तो इसलिए हमने बहुत सारा लहसुन एक साथ ही छील के रख लिया था। उसके बाद यहाँ पे ना सुबह के लिए अभी टाइम बचा हुआ था तो हमने सुबह की तैयारी भी कर ली थी। सुबह बनने वाली थी भिंडी, तो उसको हम पहले ही काट के रख देंगे। भिंडी पहले काट के रखने से एक तो ये फ़ायदा है कि सुबह में ना जब हम उसको बनाएंगे तो वो एकदम चिपचिपी नहीं बनती, खिली खिली बन जाती है। क्योंकि अगर हम साथ के साथ धुल के उसको तुरंत छौंक देते हैं तो वो थोड़ी चिपचिपी सी उसमें उसमें थोड़ा सा चिपचिपापन ना रह ही जाता है। और भिंडी बन रही थी किसी की फरमाइश पे। श्रेयांश को अभी ना थोड़े दिन पहले बुखार हो गया था और बुखार में वो उस दिन कह रहा था कि मुझे ना भिंडी खानी है, तो उसी की फरमाइश पे बनी थी। कल वो कई दिनों के बाद स्कूल जाएगा तो सोचा उसके टिफ़िन में हम ये दे देंगे। तो भिंडी ना साथ में काट के रख दी थी और सैलेड भी यहाँ पे हम काट के रख लेंगे पहले ही, तो जैसे ही साग बनेगा हम तुरंत इसकी शिमला मिर्च बनाने की तैयारी कर लेंगे। और ना चूल्हे पे खाना बनाने का फ़ायदा एक ये भी है कि हम लोग बैठ कर आराम से बातें कर सकते हैं और बहुत सारे काम भी बैठे-बैठे हमारे हो जाते हैं यहाँ पे, क्योंकि हम सारा सामान एक बार में ला के रख लेते हैं और ज़रूरत होती है तो बीच में कोई ना कोई जाके ले आता है। तो वैसे हम बहुत कम ही चूल्हे पे काम करते हैं, कभी-कभी जैसे हमारा साग या कढ़ी हम जैसे बनाते हैं, अभी थोड़े दिन से हमने बनाना शुरू करा है। भिंडी काटने के बाद में यहाँ पे कोई हमें ऐसे बात कर रहे थे और इस बात पे कुछ ऐसे ही बात चलते चलते बहुत वो बात गहराई में पहुँच चुके थे, तो उसी बात पे हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि क्या था वो क्या नहीं था। वैसे एक फ़ायदा तो है, यहाँ पे हम दोनों को टाइम मिल जाता है थोड़ा सा बैठने का। वैसे बहुत कम दिन में हमें ऐसा टाइम मिलता है कि हम दोनों साथ में ऐसे बैठते हैं, सिर्फ खाना बनाने के टाइम पे ही हम लोग बैठते हैं, उसके बाद वो अपने काम में रहती है और मुझे अपना काम करना होता है। तो यहाँ आलू भी ना उबल चुके थे अंदर, पहले ही मैंने रख दिए थे और उसको मैंने छील के रख लिया है यहाँ पे। तो साइड में साग जब उबल चुका था तो उसमें साइड में सालन दे रहे थे और उसको ना घोटना पड़ता है, तो पहले उसको घोट रहे थे। तो यहाँ शिमला मिर्च बनाने के लिए मैं शिमला मिर्च को पहले ही धुल कर ले आई हूँ, उसके बाद उसको काटना होगा। और तेल मैंने कढ़ाई में डाल दिया था, जब तेल गर्म हो गया था तो उसमें जीरा में भी मैंने डाल दिया था। साथ के साथ ना मैंने प्याज साथ के साथ ही काट ली थी, तो मैंने जल्दी से उसमें जैसे ही जीरा भून गया प्याज भी मैंने उसमें डाल दी थी।
तो बस प्याज को ना थोड़ा सा भूनना होगा, जब वो थोड़ी सी ब्राउन हो जाएगी तो मैंने तब तक लहसुन काट लिया था और लहसुन को भी मैं उसके साथ ही डाल दूँगी। बस उसे हमें थोड़ा सा भूनना होगा, ज़्यादा हमें इसे ब्राउन नहीं करना, बिल्कुल ऐसे जला के नहीं रखना है, थोड़ा सा भूनना ही और ना मेरी इस कढ़ाई के कलर को इग्नोर करना है, क्योंकि ये थोड़ी सी ना लोहे की कढ़ाई है, ये ऐसी हो ही जाती है। और यहाँ पे जैसे ही प्याज थोड़ी सी ब्राउन हो गई थी तो मैंने यहाँ पे हल्दी डाल दी थी। हल्दी को मैंने पहले इसलिए डाला क्योंकि ना वो पक जाती है, अगर हम उसको ऐसे नहीं डालते ना तो थोड़ी स्मेल सी आती है, पता नहीं हम लोगों को आती है, सब लोगों को ऐसे आती होगी, लेकिन मुझे तो आती है, तो मैं ऐसे ही हल्दी को पहले थोड़ा सा भून लेती हूँ ऑयल में, उसके बाद हम इसमें कुछ डालते हैं। तो मैंने आलू को पहले फोड़ा नहीं था, अब जैसे ही मैंने इसमें ऑयल में डाला तो मैं साथ के साथ उसे ऐसे फोड़ते जाऊँगी। और हमें आलू को पहले से मैश करके नहीं रखना, क्योंकि हमें आलू की चटनी नहीं बनानी, हमें शिमला मिर्च के लिए स्टफिंग बनानी है, क्योंकि उसमें ना थोड़ा सा आलू का क्रंचीपन आता है मुँह में तो वो बहुत टेस्टी लगती है। तो यहाँ आलू मैं मैश करती जा रही थी और उसके बाद मैंने इसमें मिर्ची डाल दी थी और धनिया डाल दिया था और उसके बाद फिर से मैंने इसको चलाना शुरू करा। इससे एक तो ये फ़ायदा है कि आलू बहुत अच्छे से भुन जाते हैं और मसाला अच्छे से मिक्स हो जाता है। मसाले इसमें ना अपने जो सबके अलग अलग मसाले होते हैं, कोई गरम मसाले भी डालते हैं, कोई अलग अलग तरह के सब डालते हैं। तो यहाँ मैंने थोड़े से उसको मिर्ची और धनिया को थोड़ा सा भून के और उसके बाद मैंने डाला इसमें अमचूर। अमचूर डालने के बाद में मैंने नमक डाल दिया इसमें। अब नमक और अमचूर को ना अच्छे से इसमें मिक्स कर देना है हमें और खूब अच्छे से इसे भून लेना, क्योंकि जितनी अगर हम इसको भून लेंगे ना उतना ही अच्छा शिमला मिर्च में इसका टेस्ट आता है। तो ना ऐसे इसको चला चला के इसको भून लेंगे। और मैं साइड में ना किसी को दे रही थी देखने के लिए कि नमक मिर्च इसमें ठीक है या नहीं है। तो इसमें सब कुछ एकदम परफेक्ट था और ये भरने के लिए भी तैयार थी। तो बस इसको थोड़ा सा और भूनना है इधर उधर करके चला के। और नहीं कढ़ाई में पता नहीं कैसे ना फिसल रही थी, तो बहुत मुश्किल से ना चलाई जा रही थी, जाने कैसी ऑयल की वजह से या क्या, ऐसे फिसल रही थी, अच्छे से मिक्स नहीं हो पा रही थी। तो ये अच्छे से भून चुकी थी, उसके बाद मैंने इसे उतार के रख दिया और साग को हमने फिर से सालन दे के पकाने के लिए रख दिया था। तो तब तक साग दोबारा से पकेगा, आ, हम इसकी स्टफिंग कर देंगे शिमला मिर्च की। तो यहाँ मैंने शिमला मिर्च के ना ऊपर के डंठल के हिस्से को अलग हटा दिया है और बीज निकाल दिए हैं। तो इन बीजों को आप चाहें तो यूज़ भी कर सकते हैं उसमें डाल के मसाले में भून के, या फिर अलग से इसे निकाल भी सकते हैं। लेकिन डंठल को हमें इसमें फेंकना नहीं है। जब हम इसे शिमला मिर्च को फ्राई करेंगे ना तो उसके ऊपर इसको लगा के करेंगे ताकि पिट्ठी इसमें से ना निकले ना। शिमला मिर्च को मैंने पहले धो लिया था, आप चाहें तो इसे बाद में भी धो सकते हैं, लेकिन बाद में धोने के अब इसके टाइम पे धोने पे ना इसको हमें थोड़ी देर सुखाना होगा, नहीं तो इसके अंदर तक पानी चला जाता है। तो यहाँ पिट्ठी भी ना ठंडी हो गई थी, अब इसको मैं इसमें भर दूँगी शिमला मिर्च में। हमें अपने हिसाब से भरनी होती है, जैसे किसी को कम खानी होती है तो कम डाल लो, ज़्यादा खानी होती है तो ज़्यादा इसमें डाल लो।
तो मैंने इसको अच्छे से दबा दबा के, क्योंकि हम लोग यहाँ ना बच्चे भी अगर खाएँगे तो उसे ना पिट्ठी पिट्ठी चाहिए होती है। तो शिमला मिर्च छोड़ देते हैं और पिट्ठी वो खा लेंगे। तो मैंने खूब अच्छे से इसमें दबा दबा के पिट्ठी भर दी थी। तो ऐसी ही सारी शिमला मिर्चों को ना हम भर देंगे। और शिमला मिर्चों को भरने के बाद में ना हमें इस तरह से ना चेक करके भरना है कि ये डंठल अच्छे से चिपक जाए। तो सारे ऐसी शिमला मिर्च में पिट्ठी भर के सब डंठल को ऐसे ऊपर से ना लगा देंगे हम। तो इससे शिमला मिर्च की पिट्ठी बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगी और जो हम इसे ऑयल में डालेंगे ना तो वो ऑयल भी नहीं ख़राब होता। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई कर सकते हैं या फिर थोड़े से ऑयल में इसको पलट पलट के सेक के निकाल भी सकते हैं। तो यहाँ सब भर चुकी थी, उसके बाद में मैंने कढ़ाई में ऑयल डाल के थोड़ा सा जीरा और हींग ही डाली थी और कुछ इसमें नहीं डालना होता। तो मैंने थोड़े से ऑयल में बस इसको पलट पलट के भूना था। तो देखिए सारी शिमला मिर्च को इसमें डाल दिया था, उसके बाद इसके ऊपर थोड़ा सा नमक डाला था जिससे ना ये जल्दी भुन जाएँगी। क्योंकि इस टाइम पे शिमला मिर्च जो आती है उनका तला ना, जो उनकी परत होती है बहुत मोटी होती है तो गलने में टाइम लगता है तो इससे थोड़ी जल्दी गल जाते हैं ये। तो देखिए ये ना गल गए थे, उसके बाद मैंने इनको निकालने लगी थी। जैसे जैसे एक एक दो दो गलते जाएँगे ना, वैसे वैसे हम इसको निकालते जाएँगे। तो यहाँ साग तो पहले बन ही चुका था, उसके बाद शिमला मिर्च भी ना बन गए थे। तो बस आज के खाने में हमारे यही था साग और शिमला मिर्च। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो किसी भी एंगल से पसंद आई तो इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।